दोस्तों आज हम बात करेंगे Nikon 85mm lens की IMAGE QUALITY TEST के बारे में। और ये जो वीडियो है दोस्तों, मैंने ये सोच के बनाया है कि अगर आप एक अच्छा लेंस लेने की सोच रहे हैं, आप एक अच्छा पैसा इन्वेस्ट करने की सोच रहे हैं लेंस के अंदर, तो इस वीडियो को आप ज़रूर देखिए। और ये कोई स्पॉन्सर्ड या कोई इस तरह का वीडियो नहीं है, ये मैं मेरा जो एक्सपीरियंस रहा है इस लेंस के साथ में पिछले कुछ पाँच साल का, वो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। IMAGE QUALITY TEST आपको मैं करके दिखाने वाला हूँ ताकि आपको एक आइडिया मिल जाए कि भाई इस लेंस की क्या खास बात है, इसमें क्या क्वालिटीज़ हैं और इस लेंस से आपको क्या बेनिफिट हो सकता है, इससे खींची हुई पिक्चर्स कैसी आती हैं सभी तरह की स्ट्रीम्स के अंदर, चाहे वो वेडिंग photography हो या आपकी पोर्ट्रेट हो, कैंडिड शॉट्स हो या फैशन photography हो, मॉडलिंग पोर्टफोलियोज हो या हमारे एडवर्टाइजिंग कमर्शियल्स हो, तो वो सारी चीज़ें आज मैं इस वीडियो के अंदर आपको सारे सैम्पल्स, आपको इमेज क्वालिटीज़ की दिखाने वाला हूँ। तो इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिए। ये लेंस मैंने क्यों लिया, क्या कारण थे, वो सब आज मैं आपके साथ शेयर करूंगा। So welcome back to my channel friends, this is Maneesh Saxena. आइए शुरुआत करते हैं। दोस्तों मैं एक ऐसे लेंस की तलाश में था कुछ साल पहले, जहां मुझे ना केवल क्वालिटी इमेजेस मिले बल्कि मुझे एक ऐसा लेंस चाहिए था जो मैं अपने कैमरा पे लगा के उस पर हर तरह की फ़ोटोज़ शूट कर सकूं बगैर किसी लेंस को चेंज किए हुए। और मुझे लेंस प्राइम भी चाहिए था, और ये सोच के कि भाई मुझे शार्प इमेजेस चाहिए, मुझे इमेज में डिटेल चाहिए, मुझे बोके चाहिए, मुझे जो है ब्लर बैकग्राउंड चाहिए, आप मुझे जो है इमेज एक्सट्रीमली शार्प चाहिए, आप मुझे जो है headshot, three fourth, full length and different types of poses जो है एक ही लेंस में चाहिए। तो काफ़ी सारा होमवर्क किया। उसके बाद जब मैंने बहुत सारा रिसर्च किया तो मुझे समझ में आया कि 85 mm एक ऐसी फोकल लेंथ है जहां पे मैं इस तरह का सारा काम कर सकता हूं। तो फाइनली मैंने डिसाइड किया Nikon 85mm 1.4G lens को लेने का। अब दोस्तों ये लेंस थोड़ा सा एक्सपेंसिव है, बट ये अगर आप ओवरऑल देखेंगे इसकी IMAGE QUALITY जो अभी हम देखने वाले इसका टेस्ट करेंगे तो आप समझ जाएंगे कि यार ये लेंस जो है एक वर्थ लेंस है। और चूंकि ये लेंस मैं अपने एक्सपीरियंस के साथ बता रहा हूँ, मैंने इतने सालों से इसे यूज़ किया है, वो सारी चीज़ें मैं शेयर करूँगा। लेकिन उसके पहले दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि इसकी क्या चीज़ें मुझे खास लगी जब मैं इस लेंस को ले रहा था। तो सबसे पहले चीज़ जो है मुझे दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, मुझे लगा इसका इसका जो वेट है वो है करीब 595 ग्राम्स, जो कि बहुत हैवी नहीं कहूँगा और बहुत हल्का नहीं कहूँगा, बिल्कुल एवरेज है। तो जब मैं अपने Nikon D800E पे इसे लगाता हूँ तो मेरा जो कैमरा का सेटअप है वो बहुत भारी नहीं होता, बिल्कुल एक बिल्कुल हल्का फुल्का ही रहता है। तो ऐसा नहीं है कि मैं कुछ भारी भरकम जो है गियर्स लेके शूट पे जा रहा हूँ। तो मुझे सबसे अच्छी चीज़ लगी कि जो मेरा ओवरऑल सेटअप है वो मेरा लगभग अंडर वन के जी या अप्रॉक्सीमेटली वन के जी के अंदर ही रहता है, including my lens and my camera. तो एक पहली चीज़ मुझे अच्छी ये लगी। दूसरी चीज़ जो मुझे इस लेंस की अच्छी लगी दोस्तों, वो आप देख पा रहे हो इसका फिल्टर थ्रेड जो कि 77 mm का है।
और ये चीज़ मुझे बहुत ही अपील की, एकदम एक इंप्रेशन आता है कि इतना बड़ा सा जो है इसका पूरा फिल्टर थ्रेड है और काफ़ी अच्छी डिटेलिंग जो है मिलेगी इसके अंदर। आ, तीसरी चीज़ जो मुझे इसकी अच्छी लगी दोस्तों वो था इसका अपर्चर रेंज। और तीसरी चीज़ जो है अपर्चर रेंज वो मेरे लिए बहुत ही मैटर करती थी, क्योंकि यहाँ पे मुझे मिल रहा है अपर्चर 1.4 से लेके कुछ एफ सिक्सटीन तक। सो एफ वन पॉइंट फोर का मतलब ये हुआ कि अगर मैं शूट कर रहा हूँ आउटडोर के अंदर तो वहाँ पे ना केवल मैं लो लाइट के अंदर बहुत अच्छी परफॉर्मेंस अचीव कर सकता हूँ, बल्कि मैं बैकग्राउंड को कम्प्लीटली ब्लर कर सकता हूँ। अगर बैकग्राउंड में थोड़ी ब्राइटनेस है तो वहाँ पर मैं अच्छे खासा जो है बोके भी इस, इस लेंस के थ्रू जो है वो क्रिएट कर सकता हूँ। उसके अलावा दोस्तों इंडोर के अंदर मुझे अच्छी चीज़ लगी कि इसमें अपर्चर जो है एफ सिक्सटीन तक जाता है, तो अगर मैं दो जनों का या तीन जनों का एक साथ पोर्ट्रेट ले रहा हूँ या कोई मैं एडवर्टाइजिंग कमर्शियल शूट कर रहा हूँ तो वहाँ पर भी मुझे किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं होने वाली थी। तो मुझे ओवरऑल इसका जो अपर्चर रेंज है उसने मुझे बहुत ही इंप्रेस किया दोस्तों। चलिए अब देखते हैं कुछ इसके IMAGE QUALITY TEST ताकि आपको समझ में आएगा। तो मैं आपको एक इमेज दिखा रहा हूँ स्क्रीन पर, आप देख पा रहे हैं। देखिए दोस्तों ये पिक्चर जो है आ, मैंने एक कमर्शियल लिया था, कमर्शियल शूट किया था, उसके दौरान लिया था थाईलैंड में। और आप पीछे देख रहे हैं कि कितना अच्छा जो बैकग्राउंड है वो कितने अच्छे से ब्लर हुआ है। मॉडल को मैंने बिल्कुल बीच में बैठाया and I just shot this image and because 85 mm focal length थी तो मुझे अच्छा खासा पोर्ट्रेट मिला, बल्कि मुझे जो बैकग्राउंड है उसकी जो डेप्थ इतनी कमाल की मिली, बिल्कुल एक तो बहुत ज़्यादा आउट ऑफ फोकस नहीं गया, बहुत ज़्यादा इन फोकस नहीं था और बहुत हल्का हल्का आउट ऑफ फोकस था, तो उस वजह से पिक्चर का जो एक चार्म है वो मुझे बहुत ही अच्छा लगा उस पिक्चर के अंदर। सो, ये लेंस जो है दोस्तों इसने मुझे आज तक कभी भी डिसअपॉइंट नहीं किया है। बात करते हैं दूसरी इमेज की जो मैं आपको दिखा रहा हूँ अभी स्क्रीन के ऊपर। ये पिक्चर आप देख पा रहे हैं, देखिए ब्लैक एंड व्हाइट पिक्चर है, ये एक एक्ट्रेस का मैंने शूट किया था और ये पिक्चर आप देख रहे हैं कि बिल्कुल एक हेडशॉट से थोड़ा सा ज़्यादा इसे हम पोर्ट्रेट कह सकते हैं, ब्लैक एंड व्हाइट इमेज है। तो यहाँ पर भी आप दोस्तों अगर देख पाएंगे कि डिटेलिंग जो है मॉडल की वो मुझे कितनी अच्छी मिली। ये इंडोर के अंदर मैंने शूट किया था स्ट्रोब लाइट के साथ में, but if you look at the image the detailing is very good दोस्तों। और ये बिल्कुल अच्छा खासा मुझे एक पोर्ट्रेट मिला। हालांकि 85 mm जो फोकल लेंथ है दोस्तों वो ज़्यादातर लोग मानते हैं कि भाई ये पोर्ट्रेट के लिए परफेक्ट है, बट मेरा मानना ऐसा है, जो मेरा एक्सपीरियंस रहा इस लेंस के साथ में इतने सालों से, वो ये रहा है कि इससे आप पोर्ट्रेट तो निकाल ही सकते हैं, बल्कि बहुत कमाल के हेडशॉट्स हैं वो भी आप इसमें अच्छे खासे आप शूट कर पाएंगे। ये देखिए ये इमेज आप देख पा रहे हैं, इसके ऊपर मैंने एक वीडियो भी बनाया था यूट्यूब का काफ़ी साल पहले। अब आप देख रहे हैं कि ये एक मैंने मॉडल का पोर्टफोलियो शूट किया था और यहाँ पर मैंने इसके ऊपर पानी थ्रो किया और मैं जो है बिल्कुल मॉडल के काफ़ी करीब जाके मैंने इस पिक्चर को शूट लिया। तो एक फीचर मुझे इस लेंस का ये भी अच्छा लगा दोस्तों कि इसके अंदर जो मिनिमम फोकस डिस्टेंस है वो आपको मिलता है 2.97 फीट का, तो लगभग 3 फीट से थोड़ा सा कम आप बिल्कुल पास जाके भी मॉडल के शूट कर सकते हैं। उस इमेज में आप देख पा रहे हैं कि बैकग्राउंड जो है ये मैंने आउटडोर में लिया है, आई थिंक 1.4 या 1.8 या एफ टू के ऊपर मैंने शूट किया, I don't remember exactly, but you can see background जो है कंप्लीटली ब्लर है दोस्तों। और जो डिटेल है, जो मॉडल है, जो गॉगल्स पहने हुए हैं और जो पानी का आप देख पा रहे हो कितना अच्छा जो है एक इफेक्ट निकल के आया है, because this lens creates beautiful bokeh, beautiful blur background and जो डिटेलिंग है दोस्तों वो आपकी एक एक चीज़, एक एक चीज़ पकड़ता है ये।
अब बात करते हैं दोस्तों एक अगली पिक्चर की। तो ये आप एक कमर्शियल देख पा रहे हैं, एक शू का मैंने कमर्शियल किया था बिग बॉस विनर के साथ, गौतम गुलाटी के साथ में, और यहाँ पर आप उस कमर्शियल को देख पा रहे हैं। तो मैंने उसको बिल्कुल सोफे पे लिटाया और मैंने अपने 85 mm लेंस को लगाया और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि हमें कितनी अच्छी खासी डिटेल मिली है स्टूडियो लाइटिंग के अंदर। सो ओवरऑल दोस्तों मैं जब इसके साथ, जब भी इस लेंस के साथ काम करता हूँ तो मुझे एक बात की टेंशन नहीं होती, वो इस बात की कि अगर मैं कई बार आउटडोर लोकेशन पर हूँ या मैं कई बार ट्रैवल कर रहा हूँ, वहाँ पर कोई असाइनमेंट आ गया और अगर मेरे पास एक यही लेंस है 85 mm, तो मुझे ये टेंशन नहीं होता कि यार मैं इस पर फुल लेंथ पिक्चर या सिटिंग पोजीशन में फुल लेंथ पिक्चर या खड़े होकर फुल लेंथ पिक्चर नहीं ले पाऊंगा। मैं हर तरह की पिक्चर्स जो है 85 mm के ऊपर आसानी से शूट कर पाता हूँ दोस्तों। तो आप देख रहे हो ये कमर्शियल है शूज़ का, और डिटेलिंग अगर आप देखोगे तो ना केवल शूज़ की डिटेलिंग हमें अच्छी मिली, बल्कि आप देखेंगे मॉडल की जो क्लोथिंग है, फर्नीचर है, मॉडल का जो फेस है, एक एक डिटेल जो है दोस्तों वो बहुत ही कमाल की निकल के आई है। अब मैं आपको एक पिक्चर और दिखाता हूँ। ये देखिए, ये भी मैंने एक ऐप के लिए कमर्शियल शूट किया था। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि दो फीमेल मॉडल्स जो हैं वो बैठी हुई हैं और आप देख रहे हो कि दोनों बहुत ही अच्छे फोकस में आई हैं। और ऐसा नहीं है कि बिकॉज 1.4 है, 2.8 है, तो कई बार जब हम अपर्चर को बहुत ज़्यादा ओपन करते हैं तो क्या होता है, एक मॉडल तो फोकस में होता है, दूसरा मॉडल आउट ऑफ फोकस चला जाता है। तो यहाँ पर मैंने इसको करीब आई थिंक एफ टेन या एफ टेन या एफ नाइन पे शूट किया है, but you can see both the models are in focus. And सबसे अच्छी बात मुझे लगी इस इमेज के अंदर जो मैंने अब 85 mm पे शूट किया इसे, तो हालांकि पोर्ट्रेट ही है ये, यहाँ पर आप जो डिटेल देखेंगे, चाहे मॉडल का स्टूल हो वो भी कितना शार्प आया है, मॉडल के आप देखेंगे लेग्स है, फेस है, हेयर है, everything is sharply in focus. तो ये लेंस जो है दोस्तों ना केवल आपको डिटेल्स देता है बल्कि आपको बहुत ही एक्सट्रीमली शार्प इमेजेस देता है। इसलिए थोड़ा सा लेंस जो है दोस्तों ये थोड़ा सा एक्सपेंसिव हो जाता है। आई थिंक आज की तारीख में इसकी प्राइस है करीब 1,25,000 से 1,35,000 के आसपास है। बट अगर आप सोच रहे हैं कि आपको एक अच्छे लेंस में इन्वेस्ट करना है, आप एक ऐसा लेंस ढूंढ रहे हैं जो सारे काम कर सके और आपको इमेज की क्वालिटी है वो एकदम टॉप नॉच मिले, तो भाई ये लेंस जो है दोस्तों बहुत ही कमाल का है। स्पेशली जो लोग निकॉन के यूजर्स हैं उनके लिए तो मैं हमेशा इस लेंस को जो है रिकमेंड करूंगा। चलिए एक पिक्चर मैं आपको और दिखाता हूँ। ये देखिए, मैंने एक ये बच्चे का पोर्टफोलियो शूट किया था, वो रिंग लेके जो है खड़ी है। तो ये फुल लेंथ पिक्चर मैंने बहुत ही आसानी से जो है इस लेंस के ऊपर शूट कर लिया। मुझे लेंस चेंज कर, इस पोर्टफोलियो के अंदर मैंने एक बार भी लेंस चेंज नहीं किया दोस्तों पूरे, चाहे मॉडल इस ये आप देख रहे हैं बच्ची का पोर्टफोलियो तो आप फुल लेंथ के अंदर आप देख पा रहे हो। उसके अलावा सेम ये पिक्चर एक और आप देख पा रहे हो, ये भी बैलून के साथ में है, ये भी मैंने फुल लेंथ में इसी लेंस से लिया है। आ, उसके बाद मैं आपको बताऊं दोस्तों, आ, इसी छोटे बच्चे का जो है मैंने एक और फुल लेंथ लिया। देखिए यहाँ पर आ, ये वाइट स्टूल के साथ में खड़ी है। तो आप देख पा रहे हैं कि फुल लेंथ पिक्चर्स इसमें कितनी अच्छी आ रही है। एट द सेम टाइम मैंने जो है आ, इस बच्ची के जो है थोड़े से क्लोजअप शॉट्स भी लिए थे और इसी लेंस के साथ में लिए हैं। ये देखिए मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये this is again a kind of a portrait ही है ये भी, तो और इसको आप क्लोजअप भी कह सकते हैं। तो आप देख रहे हो कितने अच्छे पिक्चर्स जो है गिटार लेके खड़ी है। सो, एक लेंस पे मैंने सारे पिक्चर्स जो है शूट किए। सो, कई बार क्या होता है कि जब हम लेंस खरीदते हैं तो हमें ये समझ नहीं आता कि यार हम एक लेंस लें, दो लेंस लें, तीन लेंस लें, या हम एक कोई वाइड एंगल जूम ले लें। तो हर फोटोग्राफर का अपना बजट होता है और ज़्यादातर जो बिगनर फोटोग्राफर्स या अपकमिंग फोटोग्राफर्स है उनके सामने बहुत ही कन्फ्यूजन होता है। But being a fashion photographer दोस्तों, मैं हमेशा ये चाहता हूँ कि आप भले एक लेंस लें लेकिन वो लेंस जो है वो बहुत ही कमाल का होना चाहिए। ये देखिए, ये मैंने एक शूट किया था पिक्चर। सो आप देख रहे हैं कि पोर्ट्रेट है, स्पेक्टिकल्स के साथ में मॉडल ने पहना है, 85 mm लेंस के साथ मैंने लिया है, बिल्कुल एक अच्छा खासा कह सकते हैं हेडशॉट है। तो आप देख रहे हो डिटेलिंग जो है कितनी कमाल की है, इंडोर में शूट किया है स्ट्रोब लाइट के साथ में, but you can see the quality of image. तो अगर आप बिलीव करते हैं क्वालिटी ऑफ इमेजेस के अंदर, एक क्वालिटी photography के अंदर, तो भाई ये जो लेंस है दोस्तों बहुत ही कमाल का है। दूसरी चीज़ दोस्तों मुझे इस लेंस के अंदर अच्छी लगी, जैसे कि आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पे कि इसके अंदर आती है एस डब्ल्यू एम मोटर, यानी कि साइलेंट वेव मोटर है, तो आपको पता ही नहीं चलता जब आप फोकस करते हैं, इतने साइलेंटली फोकस करता है ये, आपको मालूम ही नहीं चलता। दूसरी चीज़ मुझे इसमें अच्छी लगी दोस्तों, इसके अंदर जो है नैनो नैनो क्रिस्टल जो है वो कोटिंग है इसके अंदर। अब बेसिकली ये क्या होता है मैं आपको थोड़ी सी साधारण भाषा में समझाता हूँ कि कई बार जो क्या होता है कि थोड़ा सा फ्लेयर आ जाता है या कई बार जो है थोड़ा सा घोस्ट इमेज आने लगती है जब हम शूट करते हैं लेंसेज के साथ में। तो अगर नैनो क्रिस्टल कोटिंग नहीं है तो वहाँ पर जो है इस तरह के घोस्ट वाले इफेक्ट आ जाते हैं या उस तरह का जो है फ्लेयर कई बार आपके लेंस में एंटर कर जाता है। तो यहाँ पर ये चीज़ नहीं है, तो ये चीज़ भी मुझे इसकी अच्छी लगी कि इसकी जो कंस्ट्रक्शन है वो बहुत ही कमाल की है। इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो आप देखिए कितनी रॉक सॉलिड है। थोड़ा बीच में से हल्का सा प्लास्टिक लगता है बाकी, लेकिन अगर आप इसकी रिंग देखेंगे या आप इसका पीछे का पोर्शन देखेंगे तो बहुत ही अच्छे से इसको जो है कंस्ट्रक्ट किया गया है। इसके अंदर मैं आपको बताऊं थोड़ा सा, तो इसके अंदर जो है टेन, टेन एलिमेंट्स हैं जो कि नाइन ग्रुप्स के अंदर आपको मिल जाते हैं। सो ओवरऑल दोस्तों इसका अगर आप टोटल इसका बिल्ड क्वालिटी, इसकी कंस्ट्रक्शन क्वालिटी, इसका जो एक टोटल इसका जो एक फील है वो आपको बहुत ही प्रीमियम, बहुत ही क्लासी और आपको लगता है कि हाँ आपके कैमरे के ऊपर एक शानदार लेंस लगा हुआ है जो आपको बहुत ही ज़बरदस्त पिक्चर शूट करके दे रहा है। तो ये कुछ पिक्चर्स दोस्तों मैंने आपको दिखाई। उसके अलावा दोस्तों मैंने इसे प्री वेडिंग के अंदर भी इस लेंस को यूज़ किया है। आ, मैं आपको एक पिक्चर दिखाता हूँ, देखिए ये एक पोर्ट्रेट मैंने लिया था प्री वेडिंग का, एक ही लेंस यूज़ किया था और आप देख रहे हो कितना अच्छा हमें एक पोर्ट्रेट मिला है। सो मैं इसके ऊपर प्री वेडिंग भी कर चुका हूँ इस लेंस के ऊपर। और उसके अलावा दोस्तों बात करें अगर हम ज्वेलरी photography की, तो यहाँ पर मैंने कुछ पिक्चर्स जो हैं ज्वेलरी के भी इस पर शूट किए हैं। फॉर एग्जांपल आप देख पा रहे हो, देखिए ये पिक्चर है, ये ज्वेलरी का आप देख रहे हो, मॉडल ने एक अच्छी खासी जो है 24 कैरेट गोल्ड का एक बहुत ही खूबसूरत नेकलेस पहना है।
और यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि जो डिटेलिंग है वो कितनी कमाल की निकल के आई है। सो, दोस्तों इसका जो आप ओवरऑल अगर जब मैंने जब भी मैं इसके साथ काम करता हूँ तो मुझे एक पीस ऑफ माइंड रहती है हमेशा कि भले ही मेरे पास में एक लेंस है लेकिन ये लेंस सब कुछ कर सकता है। अब बात करते हैं दोस्तों आ, कुछ पिक्चर्स जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो, यहाँ पर आप बोके देख पा रहे हो, यहाँ पे आप बैकग्राउंड को ब्लर देख पा रहे हो। तो ये दोनों इमेजेस जो है मैंने आउटडोर में ली हैं, बहुत आसानी से बैकग्राउंड को ब्लर किया, अच्छा सा बोके भी मुझे मिल गया यहाँ पे। तो दोस्तों अब ये जो लेंस है ओवरऑल मैं इसके बारे में यही कहना चाहूँगा कि अगर आप एक ऐसा लेंस ढूंढ रहे हैं जिसके ऊपर आप headshot, portrait, three fourth, full length, sitting full length pictures, bokeh, background को कंप्लीटली ब्लर कर सकते हो, लो लाइट में शूट करते हो, एक्सट्रीमली शार्प इमेजेस शूट कर सकते हो, तो भाई ये एक ऐसा लेंस है जो आपकी सारी चीज़ें जो है वो पूरी करता है। अब दोस्तों यहाँ पर एक छोटा सा कंफ्यूजन आता है बहुत सारे जो अपकमिंग फोटोग्राफर्स हैं कि लेंस की कॉस्ट, तो डेफिनेटली इसकी कॉस्ट थोड़ी सी महंगी है, बट अगर आप इस लेंस को अफोर्ड नहीं कर सकते तो मेरा जो दूसरा सजेशन रहेगा वो रहेगा कि आप निकॉन का 85mm का 1.8 लेंस ले लीजिए। उतना शार्प नहीं है बट अगेन वहाँ पर भी आप लो लाइट में अच्छे से शूट कर पाओगे, बैकग्राउंड को ब्लर कर पाओगे, three fourth full length headshot सब चीज़ें आप उस पर आसानी से ले पाओगे दोस्तों। तो ये जो चीज़ें हैं दोस्तों, अगर आपको एक ऐसा फोटोग्राफर बनना है आगे जाके कि जहाँ पर आपकी पिक्चर्स वाकई क्वालिटी वाली हो, तो आपको आज से ही अपने लेंसेज में इन्वेस्ट करना सीखना पड़ेगा दोस्तों। लेंसेज में इन्वेस्टमेंट जो है दोस्तों वो एक लॉन्ग टर्म का इन्वेस्टमेंट होता है। जैसे कि हम म्यूचुअल फंड्स में डालते हैं, शेयर मार्केट में पैसा डालते हैं लॉन्ग टर्म के लिए, वो आपको हो सकता है उस वक्त आपको लगता है कि हाँ मेरा बहुत सारा पैसा लग गया, लेकिन over the period of time जब आप पाँच छः आठ साल के बाद देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि वो इन्वेस्टमेंट आपकी ठीक रही। तो आप भले ही एक लेंस से शुरुआत करें लेकिन आप एक अच्छे लेंस से शुरुआत कीजिए। उम्मीद है आपको Nikon 85mm 1.4G lens की परफॉर्मेंस, उसकी बिल्ड क्वालिटी, उसकी IMAGE QUALITY पसंद आई होगी दोस्तों। आज के लिए इतना ही। आपके कमेंट का रहेगा मुझे इंतजार कि आपको ये सारी पिक्चर्स कैसी लगी। और दोस्तों एक बात और, आप मुझे Instagram पे फॉलो करना बिल्कुल मत भूलिए, वहाँ मैं अपना सारा कमर्शियल जो वर्क है वो सारा अपलोड करता रहता हूँ, तो वो भी आपको देखने को मिलेगा। मेरी वेबसाइट है W W dot Maneesh Saxena dot com, वहाँ पे आप जाएंगे तो इसकी, इसके ऊपर मैंने और भी बहुत सारे पिक्चर्स लिए हैं, वो आप मेरे मॉडलिंग पोर्टफोलियो सेक्शन में, ज्वेलरी सेक्शन में, ब्यूटी एंड हेयर photography वाले सेक्शन में जाके देख सकते हैं। वहाँ आपको और भी बहुत सारे सैंपल्स इस कैमरा के, इस लेंस के देखने को मिलेंगे। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, जल्दी मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ। Thanks for watching.